आ, ये हो जाएगा आपको आसियान का सदस्य होगा, गो इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में कौन औद्योगिक नगर है? इनमें से कहते हैं निम्नलिखित में से कौन औद्योगिक नगर है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा औद्योगिक नगर, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको जमशेदपुर, जमशेदपुर इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित प्रदेशों में कौन सुप्रलेखित प्राचीनतम नगरीय बस्ती है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको घ, यानी कि सिंधु घाटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस भाषा परिवार की जनसंख्या सबसे कम है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको किस भाषा, अच्छा जनसंख्या भाषा कम है, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको चीनी तिब्बती, घ इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन रेशेदार फसल है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको आ, रेशेदार फसल, ये हो जाएगा आपको कपास। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में कौन सबसे छोटी है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको क, इसका करेक्ट आंसर होगा कृष्णा बेसिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में प्रथम नाभिकीय ऊर्जा परियोजना स्थापित की गई थी, यानी कि कहाँ किया गया था? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा आ, वो हो जाएगा आपको ख, यानी कि तारापुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रादेशिक नियोजन का विशिष्ट लक्षण है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा आ, वो हो जाएगा आपको, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको क, यानी कि आर्थिक व्यवस्था में विभिन्न सेक्टरों का विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में वायु परिवहन सेवा की शुरुआत हुई, कब हुई थी? वायु भारत में वायु परिवहन सेवा की शुरुआत कब हुई थी? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ख, यानी कि 1911 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है पूर्व पश्चिम गलियारा जोड़ता है, किसको किससे जोड़ता है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको घ, यानी कि सिलचर को पोरबंदर से, सिलचर को पोरबंदर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है तोती तूतीकोरिन पत्तन स्थित है, यहाँ कहाँ स्थित है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको गोवा, यानी कि तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन एक मानव भूगोल का उपागम है? कहते हैं निम्नलिखित में से कौन एक मानव भूगोल का उपागम नहीं है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ख, यानी कि क्षेत्रीय विभेदन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन रोपण फसल है? इनमें से कौन रोपण फसल है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा आ, वो हो जाएगा आपको ख, यानी कि कोको। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिग इंच पाइप परि प्रवाहित करता है, बिग इंच पाइप प्रवाहित करता है किसको? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वह हो जाएगा आपको पेट्रोलियम को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित आर्थिक क्रियाकलापों में कौन ग्रामीण अधिवासों से संबंधित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपको क, यानी कि प्राथमिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन भारतीय कृषि की समस्या है? भारतीय कृषि की समस्या है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको उपरोक्त सभी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्रियाकलाप चतुर्थ सेक्टर से संबंधित है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ख, यानी कि विश्वविद्यालयी अध्यापन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरित क्रांति संबंधित है, किससे संबंधित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपको खाद्यान्न उत्पादन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बोकारो इस्पात केंद्र है, बोकारो इस्पात केंद्र कहाँ है? इसका ये मतलब क्या है, निजी क्षेत्र है या सार्वजनिक है? तो ये आपको हो जाएगा सार्वजनिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है? कौन परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ख, यानी कि उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या है कितना है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ख, यानी कि एक सौ इक्कीस पॉइंट जीरो एक करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में कौन सी विशेषता नगर के आ, विशेषता नगर के लक्षण का अंग नहीं है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ग, यानी कि 75% से अधिक जनसंख्या का प्राथमिक खंड में संलग्न होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा एक स्थलबद्ध पोताश्रय है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ख, यानी कि विशाखापट्टनम। क्या होगा? विशाखापट्टनम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन जनसंख्या के कार्यशील आयु वर्ग का प्रतिनिधित्व करता है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको पंद्रह से उनसठ वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय रेल प्रणाली को कितने मंडलों में विभाजित किया गया? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको घ, यानी कि अठारह। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बालाघाट मैग्नी क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको क, यानी कि मध्य प्रदेश में। कहाँ होगा? मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव विकास सूचकांक में भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस एक की, कहते हैं निम्नलिखित राज्यों में कौन, निम्नलिखित नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव विकास सूचकांक में भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस एक की कोटि उच्चतम है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुंबई में सबसे पहला आधुनिक सूती वस्त्र उद्योग स्थापित किया गया क्यों? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा यानी कि वहां पे क्यों किया गया, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको घ, यानी कि उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको जेनेवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी खाद्य फसल है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको मक्का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित राज्यों में से किस में प्रमुख तेल क्षेत्र स्थित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ख, यानी कि असम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि I T D P है ये क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको घ, यानी कि समन्वित परिवहन विकास प्रोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस अर्थव्यवस्था में उत्पादन का स्वामित्व व्यक्तिगत होता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ख, यानी कि पूंजीवादी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भिलाई किस वर्ग का नगर है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको क, यानी कि औद्योगिक नगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में किसकी साक्षरता दर उच्चतम है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको, वो हो जाएगा आपको घ, यानी कि लक्षद्वीप। क्या हो जाएगा? लक्षद्वीप। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव विकास सूचकांक में विश्व के निम्नलिखित देशों में से किसकी कोटि उच्चतम है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको क, यानी कि नॉर्वे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सलेम इस्पात उद्योग है क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको घ हो जाएगा, यानी कि महाराष्ट्र में। कहाँ है? महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय महामार्ग है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ख, यानी कि एन एच चौवालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित दक्षिण अमेरिकी देशों में कौन ओपेक का सदस्य है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको घ, यानी कि वेनेजुएला। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित रोगों में से कौन सा जल जन्य है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ग, यानी कि अतिसार। क्या हो जाएगा? अतिसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सहकारी कृषि अधिक सफल रही है, कहाँ सफल रही है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ख, यानी कि डेनमार्क में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग दूसरे उद्योगों के लिए कच्चा माल तैयार करता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको क, यानी कि आधारभूत उद्योग। नेक्स्ट क्वेश्चन है डॉक्टर महबूब उल हक मूल निवासी थे, कहाँ के मूल निवासी थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ख यानी कि पाकिस्तान के। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उदयपुर किस राज्य में स्थित है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको घ यानी कि राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूरोप वासियों द्वारा अपने उपनिवेशों में किस प्रकार की कृषि का विकास किया है? तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? यूरोप वासियों हैं तो यूरोप वासी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको रोपण कृषि। क्या होगा? रोपण कृषि। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनसंख्या वृद्धि दर सर्वाधिक है, कहाँ सर्वाधिक है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको को यानी कि अफ्रीका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन औद्योगिक अवस्था, अवस्थापना का प्रमुख कारक नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको घ यानी कि ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कारक भारत में पुरुष प्रवास का मुख्य कारण है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको घ यानी कि काम और रोजगार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा एक तृतीय क्रियाकलाप है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको गो यानी कि आखेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा एक भूमि उपयोग संवर्ग नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको गो यानी कि सीमांत भूमि। नेक्स्ट क्वेश्चन है नवनिश्चयवाद संकल्पना का प्रतिपादन किसने किया? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको गो यानी कि ग्रिफिथ टेलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन एक जन स्थानांतरण का अपकर्ष कारक नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको आ, वो हो जाएगा आपको रहन सहन की निम्न दशाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन प्रदेश वाणिज्य अनाज कृषि के लिए उपयुक्त नहीं है? जिसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको क यानी कि अमेजन बेसिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में कौन कृषि आधारित उत्पाद नहीं है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ख यानी कि नमक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित क्रियाकलापों में किसमें उच्च स्तरीय अन्वेषण सम्मिलित किए गए? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको घ यानी कि पंचम क्रियाकलाप। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वृहद ट्रंक मार्ग संबंधित है, किससे संबंधित है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको क यानी कि भूमध्य सागर हिंद महासागर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस प्रकार की बस्ती सड़क, नदी और नगर के किनारे पाई जाती है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ख यानी कि रेखीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन इथोपिया की राजधानी है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको गो यानी कि अदिस अबाबा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में कौन आंतरिक सामुद्रिक पत्तन नहीं है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ख यानी कि एथेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2011 की जन जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य की जनसंख्या सबसे कम है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सिक्किम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित राज्यों में कौन कपास उत्पादक नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको घ यानी कि छत्तीसगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कोयला खदानों में कौन झारखंड में नहीं है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको गो यानी कि सिंगरौली। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित नदियों में कौन पूर्व की ओर प्रवाहित नहीं होती? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको गो यानी कि तापी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन पूर्व मध्य रेल मंडल का मुख्यालय है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको गो यानी कि हाजीपुर। घ इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित राज्यों में किसमें विजयनगर लोह इस्पात केंद्र अवस्थित है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ग यानी कि कर्नाटक। क्या हो जाएगा इसका? कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सर्वाधिक जनसंख्या वाला मेगा नगर है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित राज्यों में किसमें जवाहर लाल नेहरू समुद्री पत्तन अवस्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ग यानी कि महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर दक्षिण गलियारा जोड़ता है, किसको किससे जोड़ता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको उत्तर दक्षिण गलियारा है ना, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा श्रीनगर को कन्याकुमारी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सर्वाधिक जनसंख्या में शरणार्थियों कहाँ से आए? कहते हैं कि भारत में सर्वाधिक संख्या में शरणार्थी कहाँ से आए? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको घ यानी कि बांग्लादेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ध्वनि प्रदूषण के प्रमुख स्रोत है क्या है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित शहरों में किसमें भारतीय रेल का मंडल मुख्यालय है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ख यानी कि हाजीपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित राज्यों में किसमें परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित है? इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपको ख यानी कि उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंचित क्षेत्रों में भू निम्नीकरण का प्रमुख कारण है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको सिंचित क्षेत्रों में है ना, जिसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ग यानी कि अवनलिका अपरदन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्रिफिथ टेलर का संबंध है किससे? इसका ये होगा ग्रिफिथ टेलर का संबंध है किससे संबंध है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ग नवनिश्चयवाद से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन उत्तर भारतीय शहर नहीं है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपको घ। क्या हो जाएगा? घ यानी कि अहमदनगर, अहमदनगर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में कौन सघन जनसंख्या वाला क्षेत्र है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको निम्नलिखित में से कौन सघन है ना, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ख, यानी कि भूमध्य सागरीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित राज्यों में कौन सर्वाधिक गेहूं उत्पादक है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ख, यानी कि पंजाब। तो मेरे साथियों, अभी तक आपने जितने पढ़ाई किए हैं उसके अनुसार से आपको अभी आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है। हमने जितना क्वेश्चन बताए हैं ये सारा गैस क्वेश्चन है। अगर आपको इस टाइप से क्वेश्चन मिले तो, तो भी ठीक, अगर नहीं भी मिले तो कभी-कभी क्या होता है इसको घुमा करके पूछ दिया जाता है। आप अच्छे से बनाएंगे, कोई इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। आप अच्छे से बनाएंगे, जहां तक होगा आप इसमें 35 क्वेश्चन आराम से बनाएंगे, क्योंकि एक घंटा आपको समय दिया जाता है ऑब्जेक्टिव के लिए, आराम से आप उसको बनाएंगे। बाकी कोई भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन को आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव में जो नंबर आएगा आए, आएगा ही आपका जो है जितना नंबर इससे जो भी होने वाला, यानी कि जितना इस अगर आप 35 का 35 बना लेते हैं फिर भी सही है, बाद बाकी जितना भी उसमें सब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा आप इसको बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे, चाहे जो हो, आपने जो भी पढ़े हैं सबको लिख करके फिर आप आइएगा, उसमें एक भी क्वेश्चन को आपको छोड़ना नहीं है। जहाँ तक कि आप ज़्यादा ही लिखेंगे, कम बिल्कुल नहीं छोड़ना है। बाकी मेरी शुभकामनाएं आप सबों को साथ है। बाकी so thanks very much, all the best. फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।